ओम श्री गणेशाय नमः। अगर आप चाहते हैं कि माँ लक्ष्मी जी का वास आपके घर पर सदा बना रहे, अगर आप चाहते हैं आपके घर में कभी भी रुपए पैसों की, धन संपत्ति की किसी भी प्रकार कोई भी कमी ना हो, तो आप पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी जी की पूजा जरूर करें। आज के इस वीडियो में मैं आपको सुनाने वाली हूँ भगवान विष्णु के साथ साथ माँ लक्ष्मी जी की कथा। आइए सुनते हैं। एक पौराणिक कथा के अनुसार एक बार जब भगवान विष्णु शेषनाग पर बैठे बैठे उदास हो गए, तब उन्होंने धरती पर जाने का विचार बनाया। धरती पर जाने का मन बनाते ही विष्णु भगवान जाने की तैयारियों में लग गए। इस प्रकार अपने स्वामी को तैयार होता देखकर माँ लक्ष्मी जी उनसे पूछ बैठी, हे प्रभु, आप कहाँ जाने की तैयारी में लगे हुए हैं? जिसके उत्तर में भगवान विष्णु ने कहा, हे देवी, मैं तो धरती लोक पर घूमने जा रहा हूँ। यह सुनकर माँ लक्ष्मी जी का भी धरती पर जाने का मन होने लगा और उन्होंने भगवान विष्णु से इसकी आज्ञा मांगी। इस प्रकार माँ लक्ष्मी द्वारा प्रार्थना करने पर भगवान विष्णु कहने लगे, हे देवी, तुम मेरे साथ चल सकती हो, लेकिन एक शर्त है, तुम धरती पर पहुंचकर उत्तर दिशा की तरफ बिल्कुल मत देखना। अगर तुम इस शर्त को मान सकती हो तभी मैं तुम्हें अपने साथ लेकर चल सकता हूँ। ऐसा सुनते ही माँ लक्ष्मी जी ने तुरंत हाँ कह दिया और विष्णु भगवान के साथ धरती लोक के भ्रमण के लिए तैयार हो गईं। दोनों जब भ्रमण करते करते धरती पर पहुंचे तब उस समय सवेरा हो रहा था। जब वे पहुंचे तब सूर्य देवता उदय ही हुए थे। रात में बरसात भी हुई थी, जिसके कारण चारों तरफ हरियाली ही हरियाली फैली हुई थी और धरती भी दिखने में बहुत सुंदर लग रही थी, जिसके कारण माँ लक्ष्मी मंत्रमुग्ध होकर धरती की चारों तरफ देखने लगी और वो भूल गई कि पति को उन्होंने कौन सा वचन दिया था। उन्होंने जिधर भी नजर घुमाई उन्हें चारों तरफ बहुत ही सुंदर दृश्य नजर आया और उन्हें पता ही नहीं चला कि कब वे उत्तर दिशा की तरफ देखने लगी। उत्तर दिशा की तरफ देखने पर उन्हें एहसास हुआ कि यह दृश्य तो और भी ज्यादा सुंदर है और इस प्रकार वे अनजाने में ही उत्तर दिशा की तरफ मुड़ गईं। थोड़ा आगे चलने पर उन्हें एक बहुत सुंदर बगीचा नजर आया। उस ओर से भीनी भीनी खुशबू आ रही थी। बगीचे में तो बहुत सुंदर सुंदर फूल खिले हुए थे। फूलों को देखते ही माँ लक्ष्मी बिना सोचे समझे उस खेत में चली गई और उन्होंने एक सुंदर सा फूल तोड़ लिया। अब फूल तोड़ने के बाद जैसे ही माँ लक्ष्मी भगवान विष्णु के पास वापस लौट कर आई तो उन्होंने देखा भगवान विष्णु की आंखों में आंसू थे। लक्ष्मी जी को इसका कोई कारण समझ में नहीं आया। तब भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी के हाथ में फूल देखकर कहने लगे, हे देवी, कभी भी किसी से बिना पूछे उसका कुछ भी नहीं लेना चाहिए। और इसके बाद भगवान विष्णु ने माँ लक्ष्मी जी को दिया हुआ वचन भी याद दिलाया। और जब इस प्रकार माँ लक्ष्मी जी को अपनी गलती का एहसास हुआ तब उन्होंने भगवान विष्णु से अपनी इस गलती के लिए क्षमा मांगी। विष्णु भगवान कहने लगे, अब तुमने जो भूल की है उसकी सजा तो तुम्हें अवश्य मिलेगी, जिस माली के खेत से तुमने बिना पूछे फूल तोड़ा है, यह एक प्रकार से एक चोरी ही तो है। इसलिए अब तुम तीन वर्ष तक उस माली के घर नौकर बनकर रहोगी और उसके बाद ही मैं तुम्हें वैकुंठ लोक में वापस बुला पाऊंगा। जब गलती की थी तो सजा भी तो स्वीकार करनी थी। भगवान विष्णु का आदेश माँ लक्ष्मी जी ने चुपचाप सर झुकाकर मान लिया। इसके बाद माँ लक्ष्मी एक गरीब औरत का रूप धारण करके उस खेत के मालिक यानी कि उस मालिक के घर पहुंच गई जिसके बगीचे से उन्होंने सुंदर फूल चुरा लिया था। वह माली बहुत गरीब था और एक टूटे फूटे झोपड़े में अपनी पत्नी और अपने बच्चों के साथ रहता था। माँ लक्ष्मी जब एक साधारण औरत बनकर उसके झोपड़े पर गईं तो उसने पूछा, हे बहन, तुम कौन हो? तब माँ लक्ष्मी जी ने कहा, मैं एक गरीब औरत हूँ, मेरी देखभाल करने वाला कोई भी नहीं है। मैंने तो बहुत दिनों से खाना भी नहीं खाया। बेटा, मुझे कोई काम दे दो, मैं तुम्हारे घर का काम कर दूंगी और इसके बदले में तुम मुझे अपने घर के एक कोने में आसरा दे देना ताकि मैं यहाँ पर रहकर आराम भी कर सकूं। माली बहुत ही अच्छे दिल का था। उसे उस औरत पर दया आ गई, लेकिन उसने कहा, बहन, मैं तो पहले से ही बहुत गरीब हूँ। मेरी कमाई से बड़ी मुश्किल से मेरे घर का खर्च चलता है। हाँ, अगर मेरी एक और संतान होती तब भी तो मुझे उसका गुजारा करना पड़ता। एक काम हो सकता है, अगर तुम मेरी बेटी बनकर जैसा भी रूखा सूखा हम खाते हैं उसे खाकर खुश रह सकती हो तो अंदर आ जाओ। इस तरह माँ लक्ष्मी एक गरीब औरत के भेष में उस माली के घर रहने लगी और जैसा भी रूखा सूखा वे सब खाते थे वे खुद भी खाती। इस तरह गरीब औरत के रूप में माँ लक्ष्मी माली के घर पर रहने लगी और उसके घर के छोटे मोटे काम भी कर दिया करती। कहते हैं कि जिस घर में माँ लक्ष्मी जी का वास हो जाता है उस घर में फिर दरिद्रता नहीं रहती, उस घर में अथाह धन संपत्ति का वास भी हो जाता है। ठीक वैसा ही हुआ माली के साथ भी। माँ लक्ष्मी की ऐसी कृपा उस माली के घर हुई कि जिस दिन माँ लक्ष्मी उसके घर पर आई, ठीक उसके अगले ही दिन जब वो अपने फूलों को बेचने के लिए बाजार गया तो उसे फूलों से इतनी आमदनी हुई कि उसने शाम तक एक गाय खरीद ली और धीरे-धीरे उसने जमीन भी खरीद ली और फिर सबने अच्छे-अच्छे कपड़े गहने भी बनवा लिए और कुछ ही समय बाद माली ने रहने के लिए एक बड़ा सा पक्का घर भी बना लिया। धीरे-धीरे उसकी गरीबी दूर होती चली गई और वो गांव के सभी धनवानों में गिना जाने लगा। तब एक दिन माली ने सोचा कि मुझे ये सब इस गरीब महिला के आने के बाद मिला है और इसे बेटी के रूप में पाकर शायद मेरी किस्मत जग गई है। वो उस गरीब औरत को बहुत भाग्यशाली मानता था। एक दिन माली जब अपने खेतों से काम खत्म करके अपने घर वापस आया तो उसने अपने घर के दरवाजे पर गहनों से लदी हुई एक देवी का स्वरूप धारण किए हुए औरत को देखा। उसने थोड़ा और पास जाकर देखा तो उसे आभास हुआ कि ये तो वही गरीब महिला है जिसे उसने अपने घर पर बेटी के रूप में शरण दी थी।
और इसके बाद माली समझ गया कि ये देवी कोई और नहीं बल्कि स्वयं माँ लक्ष्मी है। ये सब जानकर माली माँ लक्ष्मी के पैरों में गिरकर कहने लगा, हे माँ, मुझे क्षमा कर दीजिए। हमने आपसे जाने अनजाने में अपने घर का और अपने खेतों का काम करवाया है। हे माँ, हमसे जाने ऐसा कैसा अपराध हो गया। हे माँ, हमारी इस गलती के लिए हम सबको क्षमा कर दीजिए। जब माली को अपनी गलती का एहसास हो रहा था तब उसकी हालत देखकर माँ लक्ष्मी मुस्कुराने लगी और कहने लगी, अरे माली, तुम तो बहुत ही अच्छे और दयालु व्यक्ति हो। तुमने मुझे अपनी बेटी की तरह रखा, अपने परिवार का सदस्य बनाया। इसके बदले में आज मैं तुम्हें वरदान देती हूँ कि तुम्हारे पास कभी भी खुशियों की और धन की कोई कमी नहीं रहेगी। तुम्हें सारे सुख मिलेंगे जिसके तुम हकदार हो। ऐसा कहने के बाद माँ लक्ष्मी अपने स्वामी भगवान विष्णु के द्वारा भेजे गए रथ में बैठकर वैकुंठ लोक को चली गईं। तब तक भगवान विष्णु को दिए गए वचन का समय भी पूरा हो चुका था। इस प्रकार माँ लक्ष्मी जी ने अपनी सजा भी पूरी कर ली थी और उस माली के घर में धन संपत्ति का अथाह भंडार भी भर दिया था। हे माँ लक्ष्मी, जिस तरह आपने उस माली के घर में धन संपत्ति का अथाह भंडार भरा, उसी प्रकार इस कथा को सुनने वाले और सुनाने वाले सभी के घर में धन संपत्ति के भंडार भर देना, उनकी खाली झोली खुशियों से भर देना। बोलो लक्ष्मी माता की जय। भक्तजनों, यह थी आज की कथा। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय माँ लक्ष्मी जरूर लिखिएगा।